हलो एवरिवान वेलकम तो आर यूट्यूब चैनल कीप इट सिंपल आज के वीडियो में हम बात करेंगे रिलाइंस रिटेल की जिन्होंने लगशरी फेशन ब्रैंड अबरहाम एंड ठकोर में मेजरिटी स्टेक खरीदा है तो इस टॉपिक को हम इस वीडियो में डीटेल में डिसकस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या करेंट प्रैस पे आपको रिलाइंस इंडस्ट्री का शेयर लेना चाहिए है नहीं और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट की जीए तो सबसे पहले अगर बात की जाए रिलाइंस रिटेल की तो ये भारत के लार्जिस्ट और्गनाइज रिटेलर हैं चाहे वो रिविन्यू की टर्म्स में हो या स्टोर नेटवर्क की इनके देश पर में 40 मिलियन स्क्वार फीट के एरिया में 14,412 स्टोर्स हैं और अ रिलाइंस इंडस्ट्रीज में इनका कॉंट्रिबूशन देखें तो रिलाइंस रिटेल 25% के आज पास रिविन्यू कॉंट्रिब्यूट करता है ओवर रिलाइंस इंडस्ट्रीज में और I am sure कि आपने इनके ब्रैंड से कभी ना कभी कोई समान लिया होगा इनके बहुत सा इसके लावा नॉन को रिटेल केटेगरी इसकी बात की जाए जहां से इनका 43% रिविन्यू आता है उसमें मेजरिटी आता है कनेक्टिविटी से क्योंकि यह जियो सर्विसेस के मास्टर डिस्ट्रिबूटर है चाहे आपको जियो रिचार्ज कराना हो कस्टमर रिचा है तो वहां से इनका 8.7% रिविन्यू आता है रिलाइंस रिटेल में और आप देखेंगे कि फिबररी 2019 के बाद से यह जो इनके एक्विजिशन है दिसंबर 2021 तक का डेटा है तो आपने देखा होगा कि कितने सारे इन्होंने एक्विजिशन की हैं डिफरेंट फील् हैं उनको भी एक्वायर किया है तो यह बहुत ही मैसिवली ग्रो कर रहे हैं और अब अगर बात की जाए अबरहाम एंड ठकोर की तो यह भारत के वन ऑफ दा मोस्ट सक्सेस्फुल और रिस्पेक्टेड डिजाइनर ब्रैंड है फेशन एक्सेसरीज और होम टेक्स्टाइल साते हैं इनके जो इनका डिजाइन लेबल है यह 1992 में इस्टैबलिश किया गया था डेविड अबरहाम और राकेश ठकोर जो की नेशनल इंस्टिट्यूट ऑफ डिजाइन के ग्रेजुएट्स थे इन्होंने इसको स्टार्ट किया था और बाद में इसको केविन निजली ज और जो अबरहाम और ठकोर ने जो अपनी स्टार्टिंग की थी वो लाउंच वेर और होम कलेक्शन से करी थी और यह इनिशली भारत से बाहर दे कॉनरेंड शॉप जो लंडन में है वहाँ पे अपने प्रड़क्ट्स को बेचा करते थे बाद में इनके ग्लोबल स्टोर्स जैसे कि Liberty, Browns, Harrods, Selfridges वगेरा में भी इन्होंने अपने प्रड़क्ट्स को बेचा और लगबख 15 साल तक ये जो भी इनके प्रड़क्ट्स थे वो इंटरनेशनल स्टोर्स में बेचे जाते थे फिर ये 15 साल के बाद अपनी स्टार्टिंग के यानि कि 2007 के आस पास ये भारत में आए और अब अगर बात की जाए लेटेस्ट डवलप्मेंट की तो Reliance Retail Ventures Limited जो की Reliance Industries की एक सबसिडरी कंपनी है उन्होंने कल यानि कि एक मार्च को एन्नाउंस किया है कि ये होम ग्रोन डिजाइनर ब्रैंड अबरहाम एंठकोर एक्सपोर्ट प्राइवेट अबरहाम एंठकोर में मिजरिटी स्टेक एक्वायर करेंगे और इस ब्रैंड की जो ग्लोबल अपील है उसको बिल्ड करना चाहते हैं फैशन और लाइफस्टाइल मार्किट में रिलाइंस रिटेल के पास मिजरिटी स्टेक होगा लेकिन जो डिजाइन ट्रियो है करेंगे इस brand को lead करना और इसके अलावा पीछे अगर हम कुछ सालों की बात करें तो Reliance ने fashion में बहुत सारी बड़ी investment करी हैं जैसे कि सत्या बॉल में रितु कुमार रागविंद्रा राठोर एके ओके और मनीश मलोतरा जैसे इन्होंने fashion brands में investment करी हैं और अब अगर बात की जाए कि क्या current price पे हमें Reliance Industries का share लेना चाहिए नहीं तो सबसे पहले अगर इसकी past performance देखी जाए तो तीन साल में इन्होंने 93% की amazing return दी है पिछले एक साल में भी 13% की आसपास की return रही है आला कि एक January से इनका share खास नहीं चला है इन्होंने minus 0.36% की return दी है क्योंकि इस time पे हमारी market भी काफी correct हुई है तो उस वज़े से इनके share में भी दबाव देखा गया है इसके अलावा अगर dividend की बात की जाए तो company खास dividend पे नहीं करती इनके dividend yield काफी कम है 0.3% की आसपास है जितना भी पैसा कम नहीं कमाती है वो अपनी growth और debt कम करने में use करती है और अगर ticker tape के productive analysis को देखा जाए तो वो इसका average target price 2780 की आसपास बताते हैं higher side पे 3038 और lower side पे 1825 और जो Monday की closing हुई थी वो 2360 की आसपास हुई है तो इससाब से अभी अपने average target price से काफी नीचे पे available है तो pricing definitely attractive है और अगर इसके fundamental और peers analysis को देखा जाए तो ये भारत की largest company है market capitalization के हिसाब से 15,96,000 करोड का market capitalization है और PE और PB ratio देखी जाए तो इससाब से भी काफी attractive लगती है return on equity की 7% के आसपास है इसके अलावा profitable company है और एक lotty company है भारत की जो की एक साल में 50,000 करोड से जादा का profit कमाती है तो अगर मेरी personal opinion पूछी जाए तो मुझे इस share में काफी भरोसा है जैसे कि मैंने पिछले कुछ वीडियो में भी बोला है कि अगर मेरे पास option हो कि मैं एक ही share ले सकता हूँ तो शायद वो reliance industries होगा और उसके पीछे की अगर वजहा की बात की जाए तो इनके अगर core businesses की बात करें तो इनका main business है oil to chemical जहां से इनका 56% revenue आता है वहाँ पे petro chemicals products में ये number one है refinery में number two players हैं उसके बाद digital की बात करें जिसमें जियो आता है उसमें ये telecommunication में number one है home broadband में number one है और retail category में आपने देखा है ये largest retailer है इन्हों ने इतने बड़े acquisition किये हैं और अब इनका जो revenue है वो 50,000 करोड से भी जादा हो चुका है इस segment का और चौत्था segment जिसमें की company आने वाले time में focus करने वाली है वो है green energy segment और इसमें company 3 साल में 10 billion की investment करेगी और overall अगले 10 सालों में 75 billion तक की investment करेगी और मुझे लगता है कि green energy आने वाले 10 साल में जो इंडिया की commitment है COP26 में उसकी वज़े से बहुत ही जादा major investment green energy में होने वाली है तो उसमें भी ये बड़े player उभर कर निकल सकते हैं तो इन सब को लेकर के मुझे काफी विश्वास है इसके business में और already इनका share काफी correct हो चुका है तो current price पे भी और किसी भी correction में मुझे लगता है कि ये share definitely आपके portfolio का part होना चाहिए long term vision के साथ हाना कि short term में थोड़ा बहुत ही आपकी patience test कर सकता है बढ़ अगर आपका long term vision है तो ये share आपको बहुत ही बढ़िया return दे सकता है हाना कि video close करने से पहले मैं हमेशा की तरह disclaimer दूँगा कि जो भी views थे वो मेरे personal थे अगर आप Reliance Industries के share में invest करना चाहते हैं तो अपनी further research कीजिए उसके बाद अगर आपको ठीक लगता है तब ही आप उसमें invest कीजिए Thanks so much for watching the video and God bless you all